नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30 फीट बाई बहत्तर फीट के एक RENT PURPOSE HOUSE PLAN की। दोस्तों, मैंने इसको किराए के लिए बनाया हुआ है। ग्राउंड फ्लोर भी RENT PURPOSE से है और फर्स्ट फ्लोर भी RENT PURPOSE से है। तो कंप्लीट ग्राउंड फ्लोर का नक्शा और फर्स्ट फ्लोर का नक्शा आपके साथ मैं यहाँ पर शेयर करूँगा। अगर आप RENT PURPOSE से घर बनाने जा रहे हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। अगर आपके प्लॉट का साइज 30 फीट बाई बहत्तर फीट है तो प्लॉट, ये जो प्लॉट का साइज है वो 30 फीट बाई बहत्तर फीट है। अगर मैं एरिया की बात करूँ तो 2160 स्क्वायर फीट हो जाता है। अगर आपके प्लॉट का साइज 30 फीट बाई 70 फीट है, 75 फीट है, मतलब इसके आसपास अगर आपके प्लॉट का साइज है और अगर आपको ये नक्शा पसंद आता है तो ये कन्वर्ट हो जाएगा आपके प्लॉट के अकॉर्डिंग। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट ये रहेगा, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, क्योंकि आपको हमारे इस चैनल पर ऐसे ही HOUSE PLAN देखने को मिल जाएंगे। और अगर आपको भी अपना घर का डिज़ाइन कराना होगा तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं 9760202215 पर। आपको एक अच्छे रेट में दोस्तों मैं आपको डिज़ाइन करके दूंगा। तो चलिए अब हम इस नक्शे को समझ लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्राउंड फ्लोर प्लान और फर्स्ट फ्लोर प्लान दोनों ही आपके सामने है। हम पहले ग्राउंड फ्लोर प्लान को देख लेते हैं। ये हमारा ग्राउंड फ्लोर है और फ्रंट में हमने दो दुकान भी दे रखी है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा शॉप नंबर वन है। शॉप का आप साइज देख सकते हैं, आठ फीट बाई ग्यारह फीट का शॉप का साइज आपको मिल जाएगा। दोनों शॉप का साइज बिल्कुल सेम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा पार्किंग एरिया भी रहेगा और स्टेयरकेस भी हमने फ्रंट में ही रखा हुआ है। तो यहाँ पर आपका एक आराम से कार पार्क हो जाएगा। यहाँ, यहाँ पर आप साइज देख सकते हैं इसका 11 फीट बाई 19 फीट साढ़े चार इंच का। इस तरह से आप देख सकते हैं 11 फीट और इस तरह से दोस्तों आप देख सकते हैं ये 19 फीट साढ़े चार इंच है। तो आराम से यहाँ पर आपका कार भी पार्क हो जाएगा और आने जाने के लिए आपको रास्ता मिल जाएगा। एक दो से तीन बाइक भी आपकी पार्क हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं। ये आपका पाँच फीट वाइड का हमने पैसेज रखा हुआ है। आपको कभी भी जब भी आप RENT PURPOSE से कमरे बनाएं तो ये ध्यान रखें कि ये जो पैसेज है उसको आप चार फीट छः इंच से कम मत रखें, पर हमने यहाँ पर पाँच इंच पाँच फीट रखा हुआ है जो कि इनफ होता है आने जाने के लिए। तो इसमें टोटल जो है वो हमने चार सेट दे रखे, चार यूनिट है इसमें, ठीक है। तीन यूनिट आपको वन बी एच के की मिलेगी ग्राउंड फ्लोर पर और एक यूनिट आपको वन आर के की मिलेगी। वन बी एच के में आप देख सकते हैं ये हमारा वन बी एच के का सेट है। आगे की तरफ हमने वन बी एच के है, आप देख सकते हैं। वन बी एच के में आपको एक बेडरूम मिलेगा। यहाँ मैं लिखना भूल गया, बेडरूम है हमारा ये, ठीक है। वन बी एच के में आपको एक बेडरूम मिलेगा, ठीक है। साइज आप देख सकते हैं ग्यारह फीट साढ़े चार इंच बाई नौ फीट साढ़े सात इंच का। एक लिविंग डाइनिंग और एक किचन और एक कॉमन टॉयलेट, ठीक है। ये वन बी एच के में आता है। और वन आर के में आपका एक, ये हमारा वन आर के का सेट है, ठीक है। इसमें आपको एक बेडरूम मिलेगा, एक किचन टॉयलेट मिलेगा, ठीक है। तो तीन सेट इसमें वन बी एच के के एक ही सेट इसमें वन आर के का है, ठीक है। साइज आप देख सकते हैं यहाँ पर बेडरूम का साइज क्या है, ठीक है, ग्यारह फीट साढ़े चार इंच बाई दस फीट का, और इसमें किचन का साइज जो है वो सात फीट आठ इंच बाई पाँच फीट छः इंच का है। और ये आगे जाने के लिए एक छोटा सा पैसेज, ठीक है, ताकि हम टॉयलेट में जा सके, तीन फीट साढ़े चार इंच है इसकी चौड़ाई, और ये इसमें अटैच कॉमन टॉयलेट आठ फीट छः इंच बाई तीन फीट छः इंच का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दो सेट आपको इसमें पीछे मिल जाएंगे आपको वन बी एच के के, आप देख सकते हैं। एक सेट ये हो गया और एक सेट आपका ये हो गया, ठीक है। किसी एक का आपको साइज बता देता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सेट में आपको एक बेडरूम मिल रहा है, ठीक है। साइज आप देख सकते हैं ग्यारह फीट साढ़े चार इंच बाई नौ फीट छः इंच का, और वही लिविंग का साइज सेम है ग्यारह फीट साढ़े चार इंच बाई आठ फीट का। इसमें अटैच जो टॉयलेट है उसका साइज आप देख सकते हैं सात फीट आठ इंच बाई पाँच फीट छः इंच का। पैसेज आप देख सकते हैं इसकी चौड़ाई तीन फीट साढ़े चार इंच का। टॉयलेट का साइज आप देख सकते हैं आठ फीट छः इंच बाई तीन फीट छः इंच का, ठीक है। तो ये तो था हमारा ग्राउंड फ्लोर प्लान, ठीक है। पीछे भी हमने वेंटिलेशन के लिए स्पेस छोड़ा हुआ है तीन फीट का, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ताकि अच्छे से वेंटिलेशन हो जाए। तीन फीट अंदर अंदर का तीन फीट रहेगा और पूरा जो है तीन फीट साढ़े चार इंच का है। इसमें साढ़े चार इंच की पार्टीशन वॉल आ जाएगी तो तीन फीट की जगह बचेगी अंदर, ठीक है। बोरवेल भी पीछे ही होगा यहाँ पर इसमें। अब आगे इसका फर्स्ट फ्लोर देख लेते हैं दोस्तों। फर्स्ट फ्लोर पे पीछे का तो पूरा पोर्शन सेम है, पर आगे जो ये दुकान थी और ये जो पूरा आगे की तरफ आप देख सकते हैं दो दुकानें थी और यहाँ पे जो पोर्च था इसके ऊपर हमने ऑनर के लिए वन बी एच के का सेट निकाला हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये इसके ऊपर हमने ये निकाल दिया, बाकी बिल्कुल सब कुछ सेम है। आप देख सकते हैं ये हमने निकाला हुआ है, इसमें एक बेडरूम दे दिया, ठीक है। यहाँ पर एक लिविंग डाइनिंग दे दिया बिल्कुल सामने, और एक कॉमन टॉयलेट और एक किचन दे दिया। तीन फीट की इसमें फ्रंट में बालकनी निकाल दी, ठीक है। दोस्तों ये प्लान आपको कैसा लगा प्लीज़ मेरे को आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगा जैसा भी आपको लगा कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। और अगर आपको प्लान अच्छा लगा है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को आप ज़रूर लाइक करें। आपके लाइक करने से हमको मोटिवेशन मिलता है और आपकी हेल्प हो जाए, इसके लिए दोस्तों हम ये प्लान आप यूट्यूब पर डालते हैं।